Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं बहुत ही बढ़िया, होपफुली आप सब भी बहुत बढ़िया होंगे। सो welcome है आपका आपके अपने चैनल Steno King के अंदर। सो ENGLISH STENO में ENGLISH STENO की ये डे वन की क्लास है। डे टू की क्लास जो है वो टू डेज़ में आपको अपडेट कर दी जाएगी। सो ENGLISH STENO की डे वन की क्लास में आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो है कॉन्सोनेंट्स। कॉन्सोनेंट्स ENGLISH STENO के अंदर टोटल ट्वेंटी फोर होते हैं, जो कि कुछ इस तरीके के हैं, जो कि आपके लेफ्ट हैंड साइड में लिख रखे हैं। पी बी टी डी च जे के गे एफ वी इत थी एस जेड श ज एम एन इंग एल आर रे वे ये हे। सो ये हमारे ट्वेंटी फोर कॉन्सोनेंट्स हैं ENGLISH STENO के लिए। ENGLISH STENO के लिए जो सीक्वेंस है हमें कॉन्सोनेंट्स लर्न करने का वो यही रहेगा। आप इस सीक्वेंस को एक बार देख लें। पी बी टी डी च जे के गे एफ वी इत थी एस ज श ज एम एन इंग एल आर रे वे ये और हे। सो ये सीक्वेंस आपको लर्न करना है। ENGLISH STENO में जब हम ये कॉन्सोनेंट्स लिखेंगे सो इनको लिखने के लिए टू वेज हैं, एक है कर्व और एक है स्ट्रोक। स्ट्रोक्स दो तरीके के हैं, जो कि हैं लाइट स्ट्रोक और डार्क स्ट्रोक। कर्व्स भी दो तरीके के हैं, लाइट स्ट्रोक, लाइट कर्व और dark curve. So P to G जो भी कॉन्सोनेंट्स हम लिखेंगे वो स्ट्रोक्स में होंगे। एफ से लेके जेड तक, ज तक ये हमारे कर्व्स होंगे, और फिर एम से लेके हे तक जितने भी हैं कॉन्सोनेंट्स ये इसमें कर्व्स भी होंगे और स्ट्रोक्स बोथ हैं। So starting from the P, ये हमारा लाइट स्ट्रोक है, इसे हम अपवर्ड टू डाउनवर्ड लिखेंगे। ये आपको याद रखना है। अगर आप अभी याद रखेंगे तो आगे जाके जब आप वर्ड बनाएंगे तो आपको ईजी लगेगा। बी जो है हमारा डार्क स्ट्रोक है, ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड है। टी जो हमारा है ये लाइट स्ट्रोक है, ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड है। डी हमारा जो है वो डार्क स्ट्रोक है, ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड है। च ये लाइट स्ट्रोक है, ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड है। जे ये डार्क स्ट्रोक है, ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड है। के हमारा लाइट स्ट्रोक है और ये लेफ्ट टू राइट बना जाएगा। गे जो है हमारा डार्क स्ट्रोक है, ये भी लेफ्ट टू राइट बनाया जाएगा। एफ ये कर्व है, इस कर्व को लिखने का तरीका कुछ इस तरीके का है। ये हमारा लाइट कर्व है, ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही करा जाएगा। वी जो हमारा है ये डार्क कर्व है, ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही लिखा जाएगा। एच हमारा जो है ये लाइट कर्व है और थी हमारा जो है ये डार्क कर्व है, ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही लिखा जाएगा और ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही लिखा जाएगा।
एस हमारा जो है ये लाइट कर्व है और जेड हमारा जो है ये डार्क कर्व है। ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही लिखा जाएगा, ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड ही लिखा जाएगा। ज हमारा जो है ये लाइट कर्व है और ज हमारा जो वर्ड है ये डार्क कर्व है। ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड और ये भी अपवर्ड टू डाउनवर्ड। अब करते हैं स्टार्ट एम। एम को लिखने का तरीका कुछ इस तरीके का है। ये लाइट है हमारा, एम एन, ये दोनों लाइट हैं। इंक ये डार्क है। एल ये लाइट है, इसको लिखने का तरीका कुछ इस तरीके का है। और रे, रे मीन्स आर, आर को लिखने का तरीका ये है हमारा। रे, रे को लिखने का तरीका स्ट्रेट लाइन है जो कि कुछ इस तरीके की है। ये लाइट है हमारी, लाइट स्ट्रोक, ये अप डाउनवर्ड टू अपवर्ड लिखी जाएगी। वे जो है वो इस तरीके से बनेगा, ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से बनेगा ये, ये एक इस तरीके से। ये जो है इसका टोटली अपोजिट है जो कि इस तरीके से बनेगा। हे है, इसको लिखने के दो तरीके हैं जो कि हैं ये अपवर्ड टू डाउनवर्ड और एक जो है वो है ये डाउनवर्ड टू अपवर्ड। ये दो तरीके हैं हे को लिखने के। अब मैं आपको इंडिकेट कर देता हूँ ताकि आपको इजी हो जाएगा कि कौन सा इसमें लाइट और कौन सा इसमें डार्क है। आप ये याद रखिएगा, जो आपने ये लाइट कर्व और डार्क स्ट्रोक बनाया, डार्क लाइट स्ट्रोक या डार्क स्ट्रोक बनाई, ये आप रिकॉग्नाइज़ कर सकें, क्योंकि आगे जाके जब आप वर्ड्स बनाएंगे सो आपको ये पता होना चाहिए कि आपने ये टी लिखा है या डी, क्योंकि अगर आप यही रिकॉग्नाइज़ नहीं कर पाएंगे सो आगे जाके आप वर्ड्स बनाएंगे सो उसमें आपको डिफ़िकल्टी फेस होगी। सो मैं लिख देता हूँ आपको ताकि ईजी रहे। ये लाइट स्ट्रोक है, शॉर्ट में हम इसको एल सी लिख देते, एल एस लिख देते हैं, और ये डार्क स्ट्रोक है, इसको डी एस लिख देते हैं। ये लाइट स्ट्रोक है and dark stroke, light stroke, dark stroke, light stroke, dark stroke, light curve, dark curve, light curve, dark curve, light curve, dark curve, light curve, dark curve, light curve, ये लाइट कर्व, ये डार्क कर्व, ये लाइट कर्व, ये लाइट कर्व, ये लाइट स्ट्रोक है, ये लाइट स्ट्रोक, ये भी लाइट स्ट्रोक और ये भी लाइट स्ट्रोक। इसको लिखने का तरीका कुछ इस तरीके का रहेगा। अब आपको इसकी प्रैक्टिस मिनिमम फाइव पेजेस की करनी है, जब जाके आपको ये वर्ड्स याद रहेंगे। याद रखिएगा इसका सीक्वेंस यही रहेगा, पी बी टी डी च ज, क्योंकि जब आप स्टेनो की जब ये वर्ड्स इस कॉन्सोनेंट्स याद करने की कोशिश करेंगे तो आपको ईजी रहेगा अगर आप इस सीक्वेंस में याद करेंगे। जो हमारा डे टू की क्लास है उसमें हम एक्सरसाइज वन स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर हम जो कॉन्सोनेंट्स हैं उनको ज्वाइन करना सीखेंगे। So catch you on the next one. So please subscribe, like and share our channel please.